कैलिफोर्निया में मिलेगी आपको भूमध्य सागरीय जलवायु। अभी जलवायु की मैं विशेषता नहीं बता रहा हूं, अभी तो मैंने कुछ इसकी विशेषताओं के बारे में थोड़ी सी चर्चा भी नहीं करी, उसको हम देखेंगे। दूसरी ये जलवायु कहां मिलेगी? मेडिटेरियन सी टाइप क्लाइमेट आपको मिलेगी चिली में, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, चिली में। उसके बाद इसका कुछ भाग मिलेगा दक्षिण अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में। फिर ये मिलेगी इटली में, सदर्न फ्रांस में, ग्रीस में, स्लोवाकिया में, लेबनान में, साइप्रस, इजराइल, सीरिया, इन देशों। वह देश जो मेडिटेरियन सी या भूमध्य सागर से लगे हुए देश हैं, उन देशों में आपको भूमध्य सागरीय जलवायु देखने को मिलेगी उन उन जगहों पर। ठीक है फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलिया में यह जलवायु आपको एडिलेड प्रांत, ऑस्ट्रेलिया में आपको एडिलेड में, ऑस्ट्रेलिया में यह जलवायु एडिलेड में देखने को मिल जाएगी। ठीक है, यानी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में। अब आइए इस जलवायु की विशेषताओं सॉरी इस जलवायु की विशेषताओं के बारे में जानें, ये कैसी जलवायु है। फ्रेंड्स, आप लोगों ने जब हम स्कूल में थे तो आप लोगों ने भी अपने मित्रों से यह सामान्य प्रश्नोत्तरी करी होगी या ऐसे ही जनरली पूछा होगा कि कौन सा मौसम अच्छा लगता है या किस मौसम में अच्छा लगता है। तो हम लोग बचपन में बोलते थे यार बारिश अच्छी लगती है, वर्षा अच्छी लगती है, कुछ बोलते थे सर्दी अच्छी लगती है, कुछ बोलते थे गर्मी अच्छी लगती है। लेकिन हमारे देश में तो तीनों अच्छे से नहीं होती, तीनों अपने विकराल रूप को धारण करती है। सर्दी होती है तो फिर सिर्फ सर्दी होती है, गर्मी होती है तो मालूम ही है आपको कैसी गर्मी होती है हमारे देश में, और बारिश तो किसी से छुपी नहीं है, होती है तो मूसलाधार। कौन सी वर्षा होती है भारत में? मूसलाधार प्रकार की वर्षा।
ये इंग्लैंड की वर्षा नहीं कि हो गई रुक गई फिर सामान्य क्रिया गतिविधियां चल रही है, ऐसा भारत में नहीं। भारत में अगर तो होती नहीं बारिश, और अगर हो रही है तो आपको सिर्फ और सिर्फ कीचड़ दिखाई देंगे, <laughs> सिर्फ और सिर्फ आपको गड्ढे दिखाई देंगे सड़कों पे, सिर्फ आप लोगों को ऐसा लगेगा कि कहीं पे नाले उफान पे आ गए तो कहीं कहीं झुग्गी बह गई किसी के, कहीं पर कब तक शॉर्ट सर्किट है, कब तक लाइट नहीं आई, कब तक ब्लैकआउट है, कहीं कोई फंस गया, इस प्रकार की बात है। हेलीकॉप्टर से खाने फेंके जा रहे हैं नीचे। ये भारत में आपको देखने को मिलेगा। हमारे देश में अधिकांशतः ऐसा ही देखने को मिलता है, या तो वर्षा होती नहीं है, होती है तो ऐसे ही होती है। तो तीनों प्रकार की चरम मौसमी गतिविधियां हमारे देश में होती है। लेकिन भूमध्य सागरीय जलवायु ऐसी नहीं है। यह विश्व की सबसे आदर्श जलवायु है, सबसे आइडल जलवायु है विश्व की मानवों के रहने के लिए, क्योंकि इस जलवायु में जो पहले नंबर पर जो विंटर होती है, सर्दी, शीत ऋतु, शीत ऋतु, इसमें तापमान, इसमें टेम्परेचर 23 डिग्री सेल्सियस से 19 से 23 डिग्री सेल्सियस से शीत ऋतु में, माफी चाहूंगा, यह है ग्रीष्म ऋतु में, यह ग्रीष्म ऋतु में तापमान 19 से 23 से अधिक नहीं होता, 19 डिग्री और 23 डिग्री से। वहीं सर्दी के मौसम में, शीत ऋतु में तापमान 14 डिग्री सेल्सियस से 18 डिग्री सेल्सियस होता है। अब सोचिए, ना तो ज्यादा गर्मी पड़ी 19 डिग्री 23 डिग्री, ये कोई ज्यादा गर्मी नहीं होती, ना ज्यादा ठंडी पड़ी। इसलिए इंसानों के रहने की सबसे अच्छी जलवायु अगर कोई है तो मेडिटेरियन सी क्लाइमेट है। आपसे अगर प्रश्न पूछे पेपर में तो आपको आंख बंद करके उत्तर लिखना है, उत्तर को टिक टिक लगाना है। Mediterranean sea type climate is the best climate of human settlement. मानवों के अधिवास के लिए सबसे अच्छी जलवायु है। एक तो यह विशेषता हो गई। दूसरी विशेषता जिसके कारण इस जलवायु को सर्वाधिक मान्यता प्राप्त है, सर्वाधिक इसको जाना जाता है, दूसरी विशेषता है कि जो रेनफॉल होती है, जो रेनफॉल है वो कब होती है? विंटर, रेनफॉल इन विंटर, सर्दी में वर्षा। विश्व के ऐसी कोई जलवायु प्रायः, वैसे तो है ही, लेकिन ऐसी बहुत बिरले कम ही जलवायु हैं जिसमें रेनफॉलिंग विंटर में होती हो, जिसमें वर्षा विंटर में हो, सर्दी के मौसम में होती हो, और वह जलवायु है भूमध्य सागरीय जलवायु। यह प्रश्न भी पेपर में डायरेक्ट आया है कि विंटर में रेनफॉलिंग कहाँ होती है, तो वह मेडिटेरियन सी क्लाइमेट में होती है। ऐसे भी पूछ सकता अगली बार कि विंटर में रेनफॉलिंग निम्नलिखित में से किन देशों में देखी जा सकती है। Which of the, which of the following countries have easily rainfalling in winter season? Option number A, Italy. Option number B, Russia. Option number C, Nepal. Option number D, Sri Lanka. So your answer will be Italy. Why Italy? Because Italy is situated in the under the Mediterranean Sea type climate covered. Mediterranean Sea type climate के आवरण में ही इटली देश अवस्थित है, इसलिए वहां पर शीत ऋतु में वर्षा होती है। अब जब यहां वर्षा शीत ऋतु में होती है, ना सर्दी ज्यादा ना गर्मी ज्यादा, तो यहां पर कुछ विशेष प्रकार की वनस्पति पनप गई है और ये वनस्पतियां पेपर के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। मैंने देखा है केवल इन वनस्पतियों के बारे में यूपीएससी के द्वारा आयोजित पेपरों में ही पूछा गया है, बाकी पेपरों में अब धीरे-धीरे इनके प्रकार आने लगे हैं और वो कठिन क्वेश्चनों में शामिल हैं। इसलिए हो सकता है आपको आगे जाकर वनडे exams में इन वेजिटेशंस के बारे में, इन वनस्पतियों के बारे में आपको प्रश्न देखे जा सकें या प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। तो यह वनस्पतियां कौन सी है, तो आपने जरूर नाम सुना होगा। देखो नाम लिखने से पहले ही बता देता हूं, हंड्रेड परसेंट आपने इसका नाम सुना होगा और यह है स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी, वेनिला या वनीला, जरूर सुना होगा नाम, हो ही नहीं सकता। क्या है स्ट्रॉबेरी, क्या है वनीला? तो यह आप लोगों ने आइसक्रीम के फ्लेवर में जनरली सुना होगा कि ये रोजमेरी फ्लेवर है, ये रोजमेरी फ्लेवर है, ये वनीला फ्लेवर की आइसक्रीम है, ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की आइसक्रीम। लेकिन क्या अभी कभी आपने जानने की कोशिश करी कि क्या है स्ट्रॉबेरी, क्या है वनीला? नहीं यार, जानने की कोशिश करी। लेकिन आप जब उस आइसक्रीम को खाते होगे तो वनीला में एक विशेष प्रकार का स्वाद आता होगा, हो सकता है आपको अच्छा लगता हो। स्ट्रॉबेरी एक विशेष प्रकार का डिफरेंट वनीला से एक स्वाद आता होगा, रोजमेरी में अलग स्वाद आता होगा।
लेकिन कभी जानने की कोशिश नहीं कि स्वाद किस चीज का आ रहा है। एक्चुअली ये जो टेस्ट है ये झाड़ियों का है, और वो झाड़ियां केवल मेडिटेरियन सी टाइप क्लाइमेट में मिलती है। और ये झाड़ियां कि जब आप, जैसे हम दातुन करते हैं नीम का, अगर हम उन झाड़ियों के डंडी को तोड़कर अगर आप उसको ऐसे ही दातुन की तरह अगर आप चबाएं तो आपको जो स्वाद आएगा वनीला झाड़ियों का, वो वनीला आइसक्रीम जैसे ही आएगा, स्ट्रॉबेरी का स्ट्रॉबेरी जैसे ही आएगा। ये सब झाड़ियों के नाम है। अधिकांश लोगों ने जब ये प्रश्न पेपर में पूछते हैं, लोग गलत करके आते हैं कि ये क्या चीज है। यह झाड़ियों के नाम है और यह मिलती है उन देशों में जहां मेडिटेरियन सी क्लाइमेट मिलती है। मुझे उम्मीद है फैक्ट्स आपको बहुत मजा आया होगा इस फैक्ट्स में। यहां तक क्लियर है सभी को? बताएं, यहां तक कोई डाउट किसी को? सबको आ रहा समझ में? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, इन देशों में जहां पर भी भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है, वहां पर दुनिया की सबसे बड़ी शराब उद्योग, वाइन इंडस्ट्री पाई जाती है। क्यों? क्योंकि ये क्लाइमेट यानी कि विंटर रेनफॉल इन विंटर, वर्षा ऋतु कब? सर्दी में, ठीक है। टेम्परेचर 14 डिग्री सेल्सियस बिटवीन 14 टू 18, कब? विंटर में। ग्रीष्म ऋतु में, समर में 19 23 डिग्री सेल्सियस, 19 डिग्री सेल्सियस टू 23 डिग्री सेल्सियस। ये सब क्लाइमेट, ये सब परिस्थितियां उन वृक्षों के लिए, उन फलदार वृक्षों के लिए आइडल मानी जाती है, आदर्श मानी जाती है, जिनमें विटामिन सी पाया जाता है, जिनमें विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी युक्त फलों के लिए यह जलवायु सबसे आदर्श जलवायु। और ऐसे कौन से फल हैं जिनमें विटामिन सी पाया जाता है? एक तो आंवला सबसे बड़ा स्रोत है विटामिन सी का, इसके बाद ऑरेंज, लेमन, इस टाइप के जो फल हैं उनमें विटामिन सी बहुत मिलता है। और ऑरेंज, ग्रेप्स, ये अंगूर, संतरे वाइन इंडस्ट्री, शराब उद्योग के रॉ मटेरियल्स हैं, कच्चे माल हैं। चूंकि ये वाइन इंडस्ट्रीज के कच्चे माल हैं, अतः यहां पर बड़े पैमाने पर शराब उद्योगों का विकास हुआ है। पहले तो यह समझें कि आप लोगों ने कैलिफोर्निया ऑरेंज का नाम जरूर सुना होगा।
जिस प्रकार से हमारे देश में नागपुरी संतरे पूरे देश में विख्यात हैं, उसी प्रकार कैलिफोर्निया ऑरेंज, कैलिफोर्निया के संतरे पूरे विश्व में विख्यात हैं। कहते हैं यहाँ के जैसे मिठास वाले संतरे पूरे विश्व में कहीं नहीं मिलते और इनका उपयोग ही किया जाता है किसमें, वाइन इंडस्ट्री में। तो ध्यान दें, फ्रांस का एक शहर है शैंपेन। फ्रांस का, ये फ्रांस का मैप बना के बता देता हूं, ये फ्रांस का मैप है, फ्रांस जैसा ही बना है, ऐसा ही फ्रांस है। फ्रांस में जो सदर्न पोर्शन है फ्रांस का, मैंने बताया कि फ्रांस के दक्षिण में आपको मेडिटेरियन सी क्लाइमेट मिलेगा, फ्रांस के वेस्ट में वेस्टर्न यूरोपियन टाइप क्लाइमेट मिलेगा, वो मैं आगे बताऊंगा। और फ्रांस के ईस्ट में मिलेगा आपको कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ क्लाइमेट, महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु, ये फ्रांस के ईस्ट में मिलेगी। ये फ्रांस का सदर्न पोर्शन है, इसमें क्या मिलेगा आपको, मेडिटेरियन सी, वो वहां कॉन्टिनेंटल मिलेगी ईस्ट में, इधर वेस्टर्न यूरोपियन, दक्षिण में मेडिटेरियन सी। यहीं पर एक शहर है, उसका नाम है शैंपेन। शैंपेन, और शैंपेन क्या है? एक शराब का नाम है शैंपेन। आपने अक्सर देखा होगा कि शैंपेन एक शराब का प्रकार है और उसको एक बड़ी सी बोतल में कई बार चीयर करते हुए भी देखा होगा, मूवीज में देखा होगा आप लोगों ने, और भी दूसरी जगह देखा होगा कि जो ये शैंपेन जो शराब है इसका उपयोग कई बार जो है वो पार्टीज में या मूवीज में उसको एक चीयर अप करने के लिए इसका यूज करते हैं। ये एक वाइन है, शराब है, और ये एक ब्रांडेड वाइन है। दुनिया भर में जो शैंपेन मिलती है वो इस ही जगह, इस गांव के नाम पर, छोटा सा कस्बा है उसके नाम पर मिलती है। इतना ज्यादा शराब उद्योगों का विकास हुआ है। सोचिए, एक जगह जो है विश्व में फेमस है। पूछा जा सकता है पेपर में कि शैंपेन स्थान या शैंपेन स्थल विश्व में कहां स्थित है, तो शैंपेन जो है वह फ्रांस में स्थित है, पता होना चाहिए। एक और नाम है बकार्डी, उसका नाम भी जरूर सुना होगा, बकार्डी। बकार्डी यह भी एक शहर का नाम है रशिया के, बकार्डी भी एक शहर है और यह भी शराब के नाम पर ही बना है। इतनी ज्यादा वाइन इंडस्ट्रीज जो है ये प्रसिद्ध है इन जगहों पर। तो यह थी मेडिटेरियन सी टाइप क्लाइमेट। दुनिया में यह जलवायु विभिन्न प्रकार के महाद्वीपों में मिलती है, जहां यूरोप में पूरे दक्षिणी हिस्से में मिल रही है, एशिया के पश्चिमी हिस्से में मिल रही है, इजराइल में, लेबनान में, सीरिया में, साइप्रस में, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के दक्षिण में मिल रही है, साउथ अफ्रीका में, और कुछ उस पट्टी में मिल रही है जो मेडिटेरियन सी से लगते हैं, ट्यूनिशिया के, मिस्र के, अल्जीरिया के, लीबिया के। उन क्षेत्रों में आपको भूमध्य सागरीय जलवायु देखने को मिलेगी। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में आप यह चिली में देख सकते हैं कि चिली में भूमध्य सागरीय जलवायु मिलती है और ऑस्ट्रेलिया के एडिलेड प्रांत में, और सभी जगह एक जैसा ही हाल है। सभी जगह जो है लगभग एक जैसा ही हाल है, एक जैसी वनस्पति मिलती है, एक जैसी जलवायु भी परिस्थितियां देखने को मिलती हैं। तो यह मैंने आप लोगों को तीन प्रकार की जलवायु में पढ़ा दी। तीनों से प्रश्न इनसे बाहर नहीं आएगा, अगर प्रश्न आएगा तो लगभग इन्हीं में से आएगा, इसलिए इन्हें बार-बार रीडिंग करें, बार-बार रिवाइज करें और उसको पलटकर बार-बार देखें वीडियो को पॉज करके कि भाई क्या क्या मैंने समझाया और क्या-क्या एक-एक लाइनें बोली, ये सभी इंपॉर्टेंट है। तो यह थी हमारी तीसरे प्रकार की जलवायु। जो हमारी चौथी जलवायु है, फोर्थ, वह भी इतनी महत्वपूर्ण है। लेकिन इसको बताने से पहले एक बात और बता दूं मेडिटेरियन सी टाइप क्लाइमेट के बारे में कि हमारे देश भारत में यह जलवायु नहीं पाई जाती। देखिए, भारत में विश्व की लगभग जलवायु पाई जाती है, केवल कुछ ही जलवायुएं हैं जो भारत में नहीं मिलती। तो वे कौन सी जलवायु हैं जो भारत में नहीं मिलती? अपने आप ही भारत में आयोजित होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए वो महत्वपूर्ण हो जाती। उनमें से ही एक यह नाम भी है जिसका नाम है कौन सी जलवायु? भूमध्य सागरीय जलवायु। यह भी भारत में नहीं पाई जाती किसी भी स्थल पर, किसी भी स्थान पर।